नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का मेरी यूटूब चैनल पर मैं वेखुल आपको दोस्त एक बार फिर से आपके बीच एक नई वीडियो के साथ जुड़ चुका हूँ और आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ यहाँ पर चैप्टर नमर टू अगर डिरेक टेक्स की बात करें एक बार फिर से पिछली बार हमने चैप्टर नमर वन की सारी इलस्टरेशन सॉल्फ करी थी इस बार भी सारी इलस्टरेशन और साथ ही साथ टेस्ट आप मोटा मोटा उसके अंदर agriculture income के बारे में है बाकी exempt income के कुछ और miscellaneous points भी है लेकिन अगर आप practical point of view से बात करें जो हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं हम इस वीडियो में mostly questions all करेंगे और आप देखेंगे कि mostly questions agriculture से related अगर आपने agriculture की concepts कर रखें यह आपको basic भी पता है तो आप अराम से कर सकेंगे मेरे साथ और मैं आपको illustrations के साथ-साथ concepts करा दूँगा और मैं पूरी-पूरी उमीद लगता हूँ कि जब आप questions करेंगे मेरे साथ तो आपको concepts अपने आप revise हो जाएंगे तो एक बाद start करते हैं बाकी जैसे भी होता है फिर देखते हैं ठीक है स्टार्ट करते हैं देखिए illustration number 1 आप अपने यहाँ पर study material को लेंगे वहाँ पर illustration 1 खोल लीजिए देखा page number पर मत जाईएगा page number तो कि मैंने change कर रखे है यहाँ पर अपने आपसे थोड़े से space होगरा बनाने के लिए changes कर रखे तो उसको मत देखना आपकी यहाँ पर page number कौन सा है बस इसका questions करें और आप solution देखते रहे हैं आपको मैं साथ साथ study material के solution देखा तुमाँ ठीक है solution करते है इस question का solution का है इक है कह रहा है अमर जो है वो ग्रो करता है sugar cane ठीक है कोई दिकत नहीं है and uses the same for the purpose of manufacturing the sugar in the factory इसके दो परपस है या एक करता है यह sugar cane ग्रो करता है साथ में same for the purpose of manufacturing the sugar बनाता है अब यह कह रहा है 40% of the agricultural produced is sold for 112 लाक मतलब एक तरफ यह कह रहा है 40% हमारा एक तरफ यह कह रहा है 60% हमारा 40% यह कह रहा है कि बेचा है हमने 12 लाक में 40% कितने में बेचा है 12 लाक में ठीक है एक बाल लिख लेते है cost of cultivation of such sugar cane और इसकी जो 12 लाक में कह रहा है 40% मैंने sold किया है और यह कह रहा है cost of cultivation मेरी कितनी है 6 लाक अब मैं आपको बतातू हूँ यह क्या है इसने क्या किया है यहाँ पर cost of cultivation of sugar cane sugar cane हमारा क्या होता है agriculture product है ठीक है और अगर हम उसको process कर देंगे और वो sugar बन जाएगी तो वो हमारा agriculture प्रोडिक्ट ने होता है तो उस case में आप क्या करते है 40% का आप क्या करेंगे 40% जो है न यह जो यह कहना चाहरा है यह हमारी होती है यह क्या कर रहा है sale in a row form क्या होती है sale in a row form मतलब वो आगे conversion नहीं कर रहा है मतलब इसमें कोई PGBP की income नहीं होगी यह पूरी की पूरी हमारी agricultural income होगी तो sale कितने में किया है sale proceeds कितनी है हमारी 12,00,000 यहां पर यह क्या कह रहा है cost of cultivation यह कितनी कह रहा है 6,00,000 यह 6,00,000 क्या हो गए हमारा agriculture income समझाया इसके अंदर कुछ भी आपकी मतलब business income नहीं थी क्योंकि आपने row form में भेज दिया यह खतम हो गया अब आता है second part यह है important इसके अंदर करना होगा आपको bifurgations bifurgations किस चीज का अभी मैं आपको दिखाता हूँ यह कह कह रहा है the cost of cultivation of 60% which is 60% है उसको cost है उसकी cultivate करने की कितनी 15,00,000 रुपे ठीक है cost of cultivation कितनी है 15,00,000 रुपे उसके बाद और the market value of the same is 25,00,000 रुपे अब आपको बेज़ दिया 30,00,000 रुपे मैं आपको बनाता हूँ देखिए क्या करना है बहुत easy size के अंदर आपको कुछ भी नहीं करना है आपको एक तरीके से किया formula या या तरीका या या चलो कि क्या करना होता है इसके अंदर दो हिससे बढ़ते हैं आपके एक होती है एक्रिकल्चर की income ठीक है PGPP की income और agricultural income इसमें आपके दो हिससे है तो आपने PGPP की income में आप क्या करोगे आप देखोगे sale of final product अपका कितने में विका है अगर आप देखोगे आपका final product रिका है कितने में 30,00,000,00000 अब तीस लाग में रिका है आपका final product ठीक है उसके बाद यहां पर आप लेते हो फियर मार्किट वैल्यू ओफ एक्निकल्चर प्रेड्यूस फियर मार्किट वैल्यू जो आपकी देर रखी है 25 लाग तो यहां पर आप क्या मैंदस करोगे 25 लाग साथ में आप क्या और मैंदस करोगे कोई यहां पर आप लेके जाओगे फियर मार्किट वैल्यू यहां पर आप लेके जाओगे फियर मार्किट वैल्यू यह कितनी आपकी 25 लाग यह आपकी पूरी आगई अब इसमें से आप क्या माइनस करोगे कोस्ट ऑफ आपको कल्टीवेशन दे रखे देखो यह देखो कोस्ट ऑफ कल्टीवेशन का है 15 लाख तो इसकी होगे 15 लाग रुपे यह कितना आगए आपका 10 लाख रुपे एरिकल्टरल इंकम अगर आप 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 से कोई पूछ लेकि बिजनस इंकम केतनी है और एरिकल् इंकम कितनी है तो 6 लाग प्लस 10 लाग यह आपके होगी 16 लाग रुके इतना सिंपल था यहाँ पर देखो अब मैं आपको बता तुम क्या था इस कोशन में कुछ भी नहीं था आपने क्या किया है यहाँ पर एक एक आपने शुगर के इंको क्या किया है क्या है , बहुत ह turkey लोटनए क्या करते है अपने उसको , nytt अउसको भी चुर्पर में बेज दिया ठीक है विलकुल भी विल्कुल भी चीए और यह आपने क्या कर रहा है ? ऍजासे स्परमतित लाग दनाने क्या है , अब क्चैसे स्पर्किशंग पसं प्रमें और छीजक है उसमें से यह fair market value minus कर देते हैं और minus कर देते है manufacturing expense यह आपके आज़ते है PGBP income बहुत simple सा question था उमीद करता हूँ आपको बहुत अच्छे समझ आया होगा अब जाते हैं illustration number two की तरफ ठीक है illustration two की तरफ जनते हैं यह आगे आपका illustration number two illustration number two illustration number two आपका कुण सा है दिलेश वाला देखो दिलेश वाले में आपने क्या करना है यह देखिए एक सेकिंड sorry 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 आगर आप answer match करना चाहोगे देखो answer बिल्कुल चाहिए आएगा 16 लाग 30 लाग जो हमारा आया ठीक है बहुत easy था कुछ था ही नहीं इसमें है अब इस question की अगर बात करो यह एक और बहुत simple है इसमें तो जार कुछ नहीं करना है यह क्या कह रहा है एक latex है latex आपको पता है जो ratios दे रखिया वो आपका agriculture का होता है बस यह याद रखना आपने अगर आप इसमें देखें कि sold for the कितने में बेचा है आपने 36 लाग में आपने बेचा है market में ठीक है उसमें से आपकी cost of growing कितनी थी 16 लाग उसमें से आपकी manufacturing latex कितनी थी 12 लाग बचा कितन है आपका 28 लाग आपका बचा इह 8 लाग अब 8 लाग को आपने क्या करना है एक agriculture होता है इसमें से एक इस परसेंट क्या होता है हमारा PGBP यह मैं आपको टेबल भी दिखा दूगा ठीक है आपको एक बार भी तो इसमें से 65% अगर हम कर देंगे तो हमारा क्या आजाएगा यह आजाएगा मारा 5.2 लाग और बिजनेस इंकम हमारी क्या आजाएगी इसका अगर आप 35% करोगे तो आपका आएगा 2.8 लाग आप करके देख सकते हो बहुत इसी था देखो अगर आप यहां देखो अगर आप यहां देखो अगर इंकम 5.2 पीजी बीप 2.8 कुछ था इसम बहुत सिंपल सा था यार देखो सिंपल पर्संटेज निकालने आपने में आपको पर्संटेज किये देखे जो मैं टेबल की बात कर रहा था यह एक बहुत इंपोर्टेंट टेबल है मोस्टली कोशन में यह सो यूज होएगी तेखो 55% और 35% जितनी भी एगिल गंचर लिं कि अंकुल जो है ओनर ऑफ यह कैरला में है जिसमें यह पैडी वैडी यह सब बनाते है ठीक कोई दिकत नहीं है पांच लाग ऐसे रेंट वर्ट तो फॉटिंग यह आपको याद आजाएगा अगर आपने कंसेप्स पढ़ रखेंगे शूटिंग ऑफ दा फिल्म से आया है तो यह आपका अग्री कल्चुल इंकम नहीं है यह पढ़ सकते हैं नोट इन अचर अफ एक रिकल्चुल इंकम इंडर समझा गया तीन इनस क्वेश्ट अप्रफट से डिसकस कर लिया है अब एक यह इंपोर्टेंट कोंचेप्ट आ रहा है जिसके अंदर आपने क्या करना ह जिसमें यह पागल बनाने वाला है tax या पर government ने जो पागल बनाया है लोगों को इसको हमके कहते है partial integration tax वसूलने का एक पागल बनाने का तरीका मैं आपको इसमें थोड़ा सब जल्दी जल्दी से concept पतलता हूं क्या होता है इसमें क्या होता है अगर आपकी agricultural income जो है more than 5000 है और आपकी non agricultural income more than the basic exemption limit है तो आपका लगता है partial integration का concept partial integration में आपने क्या करना है सबसे पहले आपने क्या करना है agriculture और non agricultural income को add करना है ठीक है उसके ओपर tax निकालना है उसके बाद आपने क्या करना है non agriculture income और basic exemption limit को add करना है उस पर tax निकालना है one और two का difference निकालना है फिर आपने surcharge या assess जो भी है वो add करना है बस खतम ये concept है अब मैं आपको फटा-फट से बिखा लेता हूँ देखो इस question में मैं आपको ज्यादा देखो इसमें क्या है agriculture income आपकी more than पाच अजार ठीक है exemption limit ठीक है समझ आगे है खुछ था ही नहीं इसमें तो अब आपने क्या करना है आपने पहले क्या करना है agriculture income लेनी है agriculture income आपकी कितनी है चार पचास ठीक है यहाँ पर इसमें expense कितने दे रखे हैं हमें एक साठ के expense दे रखे हैं आपका यह कितना आ गया दो लाक नब्बे हजार आपकी क्या आगी agriculture income ठीक है अब बात करें अगर बाकी अधर income नोन agriculture income के बात करें नोन agriculture income आपकी कितनी है चार लाक और तीन असी यह कितना होगा है साथ असी ठीक है यह आपकी होगी नोन agriculture income अब आपने क्या करना है फर्स टेप क्या बताया था मैंने agriculture प्लस नोन agriculture income कर दो जो भी आएगी यह आपकी क्या आएगी agriculture और नोन agriculture अगर आप टोटर करोगे 7.8 प्लस 2.9 करोगे यह आपकी आएगी 1071234 ठीक है और अगर आप इसके ओपर टैक्स निकालोगे हम कैसे निकाल रहे है पहले हम एक पर निकालेंगे new regime के इसाब से और एक पर निकालेंगे old old वाली कौन सी कहा हूँ है जो हमारी पहले 2.5 लाग वाली old को old मानके चल रहे है ठीक है new वाली कौन सी वो 0 से 3 लाग वाली 3 से 6 लाग वाली ठीक है agriculture income का और basic exemption limit का total ये agriculture income आगी 2.90 लाग प्लस basic exemption limit यहाँ पर आप क्या लोगे 3 लाग अगर आप वो दूसरे वाला old scheme जो हमारी होती थी पहले या जो है हमारी अगर उसको देखते हो तब आपको क्या लेना होगा यहाँ पर 2.5 लाग रुपे इसका total क्या आएगा आपका 5 9 1 2 3 4 इसके ओपर भी अगर आप tax निकालोगे तो आपका tax आएगा 1 आपका tax आएगा 1 4 5 double 0 ठीक है यह मैंने calculation कर रखी है इसलिए मैं आपको जल्दी जल्दी बता रहा हूँ कोई दिक्कार आए बेजी जगो के पूछ रहे ना नीचे आप calculation देखोगे अब यह आपको दिखाँगा तो समझा जाएगा अब आपने क्या करना है 1 minus 2 मतलब 705 double 0 minus 1 4 5 double 0 इसका answer का आएगा हमारा 56,000 इस पर आप क्या करोगे 4% surcharge आड़ कर दोगे आपका answer आएगा 58240 यह आपका answer है ठीक है दीखाता हूँ आपको क्या कर रखे है इन्होंने देखो थोड़ा सा format बगड़ गया यह देखो पहले आमने क्या किया non agriculture income निकाल दी 780 ठीक है फि उसके ओपर tax निकाल दीए यह acid इन्होंने tax निकाल दिया ठीक है अगर आप देखोगे तो फिर यह क्या किया agriculture income plus basic exemption limit यहाँ पर फिर tax निकाल दिया और यह आपका कर दिया यही चीज मैंने आपको पताईए और इस portion में अगर आप देखोगे तो सेम 780 वैसे ही निकलेगा 290 यहाँ पर भी सेम आएगा यह एक डिफरेंस आजाएगा जो आपने यहाँ पर old scheme में करना है old regime जो आपकी है ठीक है बस यह भी आपका हो गया और यहाँ पर क्या था हमारी age देखना यहाँ पर 75 साल होगे हमाँ पर हमने जो calculation करे रहे हैं इसके साब से और अगर आपने मेरे पिछली विडियो जिसमें मैं आपको calculation करना है tax rate की कैसे tax rate return है अगर आपने वह सारी illustrations में start कर ली तो यह तो बहुत असानी से आप कर लोगे इतना depth में मैं एक एक वह नहीं काल रहा तो यह revision है जल्दी से जल्दी आपको revise कराने की मेरी कोश्चिस है ठीक है यह आपकी कितने अगर आप चेक करें चोथी इल्लस्टेशन यह कह रहा है पांच लाग आपको पांच लाग रुपे इस पेड़ पे तो यह जो हमारी compensation होती है यह हमारी exempt income होती है यह देखो एनी compensation paid by the central government or the state government local authority shall be exempt from the tax अगर किसी घर को मिली है bomb blast में यहाँ पर यहाँ पर death होगी उनकी disaster के अंदर यह किसी भी disaster के अंदर अगर कुछ हो जाता है तो यह exempt होती है जो compensation गवर्मेंट देती है तो हमारे इस इसाब से पाँच इलस्टेशन थे पाँचों के पाँचों खतम हो गए अगर आम अब test your knowledge के question देखे देखो test your knowledge के question भी असान से है कुछ आपको खास देखने को मतलब आपको ऐसा लगेगा नहीं कि कुछ है जो illustrations थे वो फिर भी अच्छे थे लेकिन अगर आप process देखोंगे यह तो बहुत ही असान है देखो इसमें क्या है यह तो reason वाले है कोई solution में नहीं करना इसमें फटा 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 से 5-4 मिनट में खतम हो जाएंगे सारे देखो क्या है rent of 60,000 charged from the patents for occupying the houses of land situated in India used for agriculture purpose tenant working in the nearby industrial यह occupies these houses for the own residential purposes यह आपकी note exempt है यह residential purposes के लिए use कर रहे है agriculture purposes के लिए use नहीं हो रहा अगर आप यह line पढ़ोगे आपको असानी से समझा देगा rent of letting of the house agricultural land for the residents shall not be an agricultural income ठीक है बहुत असान था यह हमारी exempt नहीं है अगर आप यह देखो अनंज nursery from the sale of the seedling without carrying the basic operation चाह करे हो चाह ना करे हो यह हमारी exempt income होती है ठीक है उसके बाद इस सिक्किम इस वाला यह अगर आप point देखोगे सिक्किम में अगर आपने कोई भी अगर आप बोन होया है देखो इसकी क्या line होती थी मैं आपको बता दूँ यह क्या होता था कोई भी income अगर सिक्किम इंडिविजुल को मिली है by the way of any sources in the state of the सिक्किम income by the way of dividend or the interest on securities मतलब सिक्किम में अगर आपको कोई भी interest मिली है सिक्किम इस individual को तो वो exempt है तो यह भी आपकी exempt income होगी यह points अगर आप याद कर लोगे concepts में भी यही कमर है अगर यह concepts आपने पढ़ लिए उपर के एक बार या किसी भी author की book से पढ़ लिए या revise कर लिए तो बह बहुत असान कोशन है इसमें क्या कर रहा है a resident Indian who earns 22,00,00 रुपे आप earn करते है from the rubber in India grown in India ठीक है 30,00,00 from the latex in Malaysia तो Malaysia वाली जो 30,00,00 की जो income है यह तो पूरी की पूरी PGP होगी क्योंकि हम agriculture income in India की बात कर रहे है ठीक है इन इंडिया में कितनी agriculture income है इंडिया में तो दो हिससे ब बात करते है क्या बनते है कि PGP है तो 35% और agriculture की कितना हिस्ता बनता है agriculture income कितनी बनती है 65% ठीक है और outside इंडिया अगर agriculture income है तो पूरी की पूरी PGP है यह होगी 30,00,00 की PGP income ठीक है अब इस काम 35% कर देंगे 35% कितना आएगा 22,00,00 का जो इंडिया में करी है 22,00,00 का 35% 7.7 ठीक है और agriculture का कितना आएगा 14.3% बस यह करना पर अगर रेट या देना आपको 35 और 65 बस आपने डिवाइड करना है अगर इंडिया है तो दो हिस्से बटेंगे अगर outside इंडिया है तो पूरी की पूरी PGP की income है यह agriculture income नहीं है आप solution देखेंगे आपको बहुत असानी से समझा ज अगर आपने वो पढ़ा होगा ना concept द्यान से अगर ग्रोन एंड क्योड होता है तो उसके अंदर PGP income कितनी होती है 25% और agriculture होती है 75% लेकिन अगर आपने पढ़ा हो कि ग्रोन क्योड रोस्टेड जादा ही उसको मतलब हमने और convert कर दिया तो वहाँ पर हमारी PGP का हिस्सा जादा हो जाता PGP हो जाते 40% और agriculture income हो जाती है 60% पस आपने जो यह income है उसको आपने यह 25 लाग को आपने इस ratio में डिवाइड करना है ठीक है समझा गया 25 लाग को इस ratio में डिवा अगर आपको वह table याद है देखो आपको table दिखा देता हूँ 65% यह देखो अगर आपको यह table याद है तो आपने कुछ भी नहीं करना simple से agricultural income अगर कोई भी income इंडिया में आन हुई है उसको आपने बस इस ratio में इन ratios में apportion करना है देखो बस उस Chinese chapter के अदर गिंतिगी 5 illustration और 3 test your knowledge थे हमने सारी के सारी खतम कर लिया है उमीद करता हूँ आपको समझ आई होगी बहुत मतलब easy सा chapter था कुछ था ही नहीं agriculture ही था इसमें जो main main था हमने 20 मिनट के अंदर यह पूरा chapter कर लिया है अगर आपको कोई भी दिक्कत आए कोई भी कुछ भी पूछना हो बेजी जग और comment करें क्योंकि आपके comments आपके likes ही मेरे motivation है अभी के लिए टाटा bye bye see you आपसे मिलता रहोंगो ने नहीं वीडियो के साथ टाटा bye bye see you bye bye